आज हम इस वीडियो में SSC MTS के जो प्रीवियस ईयर में वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन आ चुके हैं उनकी बात करेंगे। जैसे कि पहला जो आपका इसमें क्वेश्चन है, one who eats too much. तो गाइज इसके आप ऑप्शंस देखेंगे तो पहला ऑप्शन है ग्लटन। एक्चुअली इसका आंसर ही फर्स्ट है ग्लटन। ग्लटन मतलब जो बहुत ज़्यादा खाता हो। ओबीस मतलब होता है जो मोटा होता है, और ओवरवेट होता है जिसका वेट ज़्यादा हो, और ग्रीडी मीन्स आपको पता ही है लालची। तो आपने इसका ऑप्शंस देख के इजीली एलिमिनेट कर दिए होंगे बाकी ऑप्शंस, और ग्लटन आप इसको चूज कर सकते हैं। Existing only in mind, next question है। तो गाइज इसमें इमेजिनरी दे रखा है जो सिर्फ माइंड में एग्जिस्ट करता है, इसका भी आंसर ए ही है। फॉलेसी मतलब होता है किसी में दोष देखना, और गैम्बल मतलब आपको पता ही है जुआ, और मिशनरी मतलब होता है जो एक मिशन को पूरा करने के लिए बनाई जाती है। लाइकली टू अराउज एनवी मतलब जो किसी में जलन की भावना को प्रेरित करे तो उसे क्या कहते हैं। तो गाइज इसका आंसर, अ, क्या होना चाहिए आप एलिमिनेट करके इजीली आप फाइंड कर सकते हैं। जैसे जेलस मतलब होता है डी ऑप्शन जो है जेलस, तो इसका मतलब होता है जलना किसी दूसरे की चीज़ को देखकर। इकोनॉमिकल मतलब कि, अ, इकोनॉमिकल मतलब जो पैसे बचाता हो, मतलब सही टाइम पे सही जगह खर्च करता हो। और एनवियस मतलब होता है ईर्ष्यालु, और एनवायबल मतलब कि दूसरों की चीज़ को देखता हो, इसका आंसर है enviable. One who loves and support his country and willing to defend it, ये, अ, आप इजीली इसका पता च-, लगा ही सकते हैं। पैट्रियट मतलब होता है कि जो अपनी कंट्री को बहुत ज़्यादा प्यार करता हो। मार्टिर मीन्स होता है शहीद, एलियन मीन्स होता है जो कि कहीं दूसरी जगह का हो, और अथीस्ट जो भगवान में विश्वास ना करता हो। तो नेक्स्ट है द स्टडी ऑफ बर्ड्स, जैसे इसमें दे रखे हैं जूलॉजी, ऑर्निथोलॉजी, फिजियोलॉजी, एंथ्रोपोलॉजी। तो जूलॉजी तो जो जू से रिलेटेड है होता है, ऑर्निथोलॉजी होता है the study of birds. Guys ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसे एक बार ज़रूर नोट कर लीजिएगा, याद कर लीजिएगा। फिजियोलॉजी होता है स्टडी ऑफ, उम, अ, बॉडी पार्ट्स, और एंथ्रोपोलॉजी होता है स्टडी ऑफ मैनकाइंड। तो गाइज इसमें इस चीज़ का ज़रूर ध्यान रखिएगा कि जो ऑप्शंस आपने किए हैं इनके क्वेश्चन बन के भी नेक्स्ट टाइम आ सकते हैं। तो गाइज मूव करते हैं नेक्स्ट, अ, जो क्वेश्चंस है उस पर। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है one who is unable to pay one's डेप्ट, जो अपना कर्जा ना चुका पाए। बैंक रोल आप समझ ही गए होंगे कि ये आंसर तो होगा नहीं। एक्स्ट्रावेगेंट जो होता है जो बहुत ज़्यादा खर्च करता हो, ये भी क्वेश्चन आ सकता है। और बोरोवर मतलब जो उधार ले, और बैंकरप्ट का मतलब होता है जो अपना कर्जा ना चुका पाए। नेक्स्ट है instrument that magnifies image. Stethoscope आपको पता ही है जिससे डॉक्टर लोग कान में लगाकर सुनते हैं। टेलीस्कोप होता है, उम, स्टार्स और एस्ट्रोलॉजी से रिलेटेड चीज़ें जो होती हैं उनको देखने के लिए।
मतलब स्पेस रिलेटेड। माइक्रोस्कोप मैग्नीफाइज करता है, तो काफ़ी इजी क्वेश्चन है। और पेरिस्कोप उसमें लगा होता है, सबमरीन जो होती हैं जिससे देखा जाता है। तो नेक्स्ट है animals that live in water, तो इसका भी काफ़ी इजी है। डोमेस्टिक मतलब जो घरेलू हो, बैरन मतलब जो बंजर ज़मीन होती है उसे कहते हैं, एक्वेटिक होता है जो जानवर पानी में रहते हो, वाइल्ड मतलब कि जंगली। तो गाइज नेक्स्ट है the study of plant life, तो इसके ऑप्शन है बॉटनी, जियोलॉजी, ज्योग्राफी, जूलॉजी। तो गाइस जूलॉजी तो आपको जैसे पहले भी आया था, जो कि जू से रिलेटेड होता है। ज्योग्राफी मतलब कि जो किसी एरिया के भूगोलिक उससे रिलेटेड हो, और बॉटनी इसका मतलब होता है study of plant life. Next है exclusive possession of control of anything, तो मोनोपोली होता है किसी चीज़ पे कंट्रोल करना, एक बंदे का कंट्रोल होना। और मोनोमेनिया मतलब कि किसी एक, मेनिया मतलब होता है सनक, तो किसी एक चीज़ की सनक। और मोनोइज्म मतलब एक चीज़ पे विश्वास करना, और मोनोथिज्म होता है एक ही भगवान में विश्वास करना। तो गाइज ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं जो कि एमटीएस में आ सकते हैं। तो गाइज अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो को लाइक कीजिएगा। Thank you guys, have a nice day.